संत मत ये मानता है कि एक सर्वोच्च सत्ता है, दिखाई सुनाई देने वाले जगत की और न दिखाई देने वाले जगत की तमाम शक्तियाँ उसी के आश्रित है। दूसरे कई परमार्थी सिद्धांत जारी हैं, पुराने युगों से चले आ रहे हैं। किसी ने ब्रह्म को सर्वोच्च सत्ता बताया, किसी ने ब्रह्म और माया दोनों को सर्वोच्च सत्ता बताया। सांख्य ने इसी को पुरुष और प्रकृति कहा और यह भी कह दिया कि दोनों ही अनादि है, यानी उनको लगा माया की हद के परे उनकी पहुँच नहीं थी, तो उनकी जहाँ तक पहुँच थी उसके परे भी उनको माया दिखाई देती थी, तो उन्होंने माना कि प्रकृति यानी माया भी सदा से है और सदा रहेगी और ये भी सर्वोच्च सत्ता ही है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। यदि माया सर्वोच्च सत्ता हो या माया भी असीम अपार अनंत हो और ब्रह्म भी असीम अपार अनंत हो, तो दो असीम अपार अनंत कैसे शक्तियाँ हो सकती हैं? एक ही हो सकती है। यदि दो हुई तो दोनों की सीमा में टकराव होगा, दो असीम अपार अनंत शक्तियाँ नहीं हो सकती। संत मत यानी संतों की दृष्टि अगम है, ठेठ तक पहुँचती है, वहीं से संत आए हैं। इसलिए संतों ने फरमाया कि एक सत्ता सर्वोच्च है और एक अवस्था भी ऐसी थी जब जगत में कुछ भी नहीं था, उस एक असीम अपार अनंत सत्ता के। उस समय उसका कोई नाम रूप धाम कुछ भी नहीं था, न गुण न दोष, न रूप न रंग न आकार। और संतों ने उसका लखाव हमें इस तरह कराया। यदि किसी भी तरह से उसका लखाव ही अब भी नहीं कराया जा सकता, तब तो सत्ता थी कि नहीं थी, उसका अस्तित्व भी था कि नहीं था, उस पर प्रश्न उठता है। लेकिन उसका अस्तित्व था और वह सत्ता प्रेम की थी, यानी असीम अपार अनंत वह सत्ता प्रेम स्वरूप थी, प्रेम ही था। उसी को महापुरुषों ने कहा वे अनामी पुरुष हैं, वे अनादि पुरुष हैं, वे अचरज अकय अनाम सदगुरु हैं। सदगुरु नाम भी बाद में धरा गया, इसलिए वह आदि नाम है, अनादि अवस्था नहीं है।
तो संतों ने हमें यह भेद दिया कि ये पूरी जगत यानी जय यानी जन्मना, जय और गत ये दोनों धातुएँ हैं भाषा की। जय यानी जन्मना, गत यानी समाप्त होना, यानी जो उत्पन्न होकर के समाप्त होने तक की तमाम रचना है, यानी माया के दायरे की तमाम रचना है, वही सर्वोच्च सत्ता इस जगत के रूप में, संसार के रूप में, इस सृष्टि के रूप में हमारे सामने आई है। अपने अनामी धाम में वो आज भी उसी रूप में है। फिर उसके बाद में सत्य देश की सत्य रचना रची गई उनकी अपनी मौज से। वो सदा रहने वाली अविनाशी, एक रस रहने वाली, सदा कायम रहने वाली, काल से, माया से, नष्ट होने से, उत्पन्न होने से सदा अलग, सदा उसके परे। वो जो सत्ता है वो सत्य की सत्ता है और वहाँ की रचना जहाँ तक वह सत्य की सत्ता कारकुन है, जहाँ माया नहीं है, जहाँ झूठ नहीं है, जहाँ जड़ता नहीं है, जहाँ नाश होने की प्रवृत्ति नहीं है, कर्म काल और मृत्यु जहाँ नहीं है, वो रचना सदा एक रस रहने वाली सत्य देश की रचना है। और उसके बाद में जहाँ निर्मल चैतन्य की कमी आ गई, वो चैतन्य की रचना है, निर्मल चैतन्य की, खालिश चैतन्य की। नीचे की रचना में भी रचना करने वाली शक्ति तो चैतन्य ही है, लेकिन चूंकि यहाँ माया का अस्तित्व भी है तो माया के साथ चैतन्य की मिलोनी से रचना रची गई। तो तीन खंड हो गए, एक तो अजर अनादि सतगुरु धाम या अनामी पुरुष या वो सत्ता जो सदा से ही है, अनादि है। दूसरी वही सत्ता जिसने जब सत्य नाम और सत्य रूप धारण किया तो वो सत्य देश की रचना कहलाई, और जो सदा एक रस रहने वाली है, सदा अविनाशी है, जिसमें कोई परिवर्तन कभी नहीं होता। और वो इसलिए कभी नष्ट नहीं होगी कि वहाँ माया का अस्तित्व नहीं है। फिर एक तीसरा खंड रचना का और रचा गया जिसमें चैतन्य जरूर मौजूद है, चैतन्य की शक्ति से ही रचना रची गई, लेकिन वह माया संयुक्त है। माया में जो व्याप्त चैतन्य था, उस दायरे में जो रचना रची गई उसे जगत कहा गया। यानी उसकी उत्पत्ति है तो वो नष्ट भी होती है। क्यों नष्ट होती है? कि उसके अंदर चैतन्य के साथ माया भी प्रभावशील है। यही पुरुष और प्रकृति की रचना है। संतों ने फरमाया ये तमाम रचना, पूरी की पूरी सृष्टि जिसने रची है, जिसने बनाई है, वही इस रचना के कण कण में व्याप्त है।
यानी सत्य देश की रचना और उसके नीचे माया देश की रचना। यहाँ की रचना के अंदर भी, यहाँ की रचना के कण कण में भी, जर्रे जर्रे में, घट घट में वही वही सच्चा मालिक, उसका नूर सर्वव्यापक होकर के विराजमान है। ये किस तरह से होता है कि रचना रचने के पहले जब वो अपने आप में अपनी मौज में स्वयं लीन थे, तो मौज की जो आदि लहर उठी, जिसे संतों ने आदि हुक्म कहा, आदि शब्द कहा, आदि मौज कहा, यानी प्रेम के समुद्र में एक हिलोर उठी। हम हमारे यहाँ की जिस रूपक से हम समझ सकते हैं वो यह है कि जैसे समुद्र में एक लहर उठती है, तो है तो वह समुद्र ही, लेकिन लहर है, उसकी अपनी अलग ताकत है, उसका रूप दिखाई देता है। वो जो लहर उठी उसे ही संतों ने आदि हुक्म और आदि मौज कहा। वही आदि शब्द है, वही सतगुरु शब्द है। बाप जी साहब ने इसको दया करके और खुलासा किया इस इस तत्व का, इस मौज का, कि वह मालिक प्रेम स्वरूप थे, प्रेम में आकर्षण होता है। जब कोई दूसरा तत्व ही नहीं था तब भी आकर्षण मौजूद था, क्योंकि प्रेम की जात है आकर्षण। तो प्रेम में आकर्षण था, लेकिन आकर्षण में कोई एक तत्व दूसरे तत्व को खींचता है, तब उस संबंध को हम आकर्षण कहते हैं। जब एक के अलावा और कुछ नहीं था तो बाप जी साहब ने स्पष्ट किया कि प्रेम अपने आकर्षण में आप ही खींचा। ऐसा होता है, ऐसा संभव है। अपने आकर्षण में आप ही जब खींचे, समुद्र में ज्वार भाटा भी आता है, समुद्र के अंदर लहरें भी चलती है। समुद्र के अंतर्गत भूगोल के वैज्ञानिक कहते हैं समुद्र के अंदर समुद्र ऐसा नहीं है जैसा हमें दिखता है, इसके अंतर्गत पानी के कई प्रवाह चलते फिरते हैं। हम देख सकते हैं कई बार नदियों में भंवर आते हैं, वो भंवर कहाँ से आते हैं? नदी के अंदर एक प्रवाह के अंतर्गत एक और प्रवाह है। पानी एक तरफ जा रहा है, लेकिन भंवर के अंदर छोटे से दायरे में कहीं उल्टा चलता हुआ भी दिखाई देता है। तो ये उल्टा कैसे जा सकता है? गंगा जी पश्चिम से आते हैं, पूर्व को जाती है, बीच में गंगा जी की तली में जहाँ कहीं तल के अंदर ऊंच नीच होगी, वहाँ पे वो प्रवाह जाएगा तो एक गोल गोल घूमने लग जाएगा। तो उल्टी दिशा में भी एक छोटे दायरे में पानी चलता है। तो प्रवाह में अंतर प्रवाह भी होते हैं।
ये तो एक स्थूल उदाहरण है, ये पूरी तरह से मालिक की उस मौज के ऊपर लागू नहीं किया जा सकता। फिर भी प्रेम अपने आकर्षण में जब आप खींचा, या इस बात को इस तरह से कहा जा सकता है कि जब वो अनामी पुरुष की अपने आप को प्रकट करने की, जाहिर करने की मौज हुई, तो उससे दो तत्व प्रकट हुए, एक प्रेमी और एक प्रीतम। प्रेम से तो यही निकलेंगे और क्या निकलेंगे। प्रेम को जाहिर करना तो यही दो तरीके से जाहिर हो सकता है कि एक प्रेम करने वाला हो और एक वो हो जिससे प्रेम किया जाए। यही दो तत्व निकले, इनको सुरत और शब्द कहा गया। इसी को संतों ने चैतन्य और शब्द यानी सत्य कहा। ये चैतन्य और सत्य हैं, सत्य हैं, या ये प्रेमी और प्रीतम हैं, या ये सुरत और शब्द हैं, एक ही बात है। प्रेमी और प्रीतम से प्रेम का इजहार होता है। प्रेमी और प्रीतम के बीच में प्रेम का आकर्षण होता है, उसे हम भी भांप सकते हैं कि इन दो के बीच में आपस में गहरा लगाव है, गहरा आकर्षण है, तो हम कह देते हैं भाई इन दोनों के बीच में प्रेम गहरा है। यह प्रश्न बाबजी साहब से भी पूछा गया था और बाबजी साहब के प्रवचन में ये रिकॉर्डेड है, इसलिए सदगुरु मत प्रकाश में ये आई है बात। एक अपने बहुत बड़े सत्संगी थे, उन्होंने पाली के अंदर जब उन्नीस सौ अड़सठ के जून महीने में वार्षिक उत्सव जेठ का हो रहा था, उस समय जब बाप जी इस तत्व को फरमा रहे थे, इस तत्व की व्याख्या कर रहे थे कि प्रेम अपने आकर्षण में कैसे खींचा, तब उनको जो शंका हुई उन्होंने पूछी, तब बाप जी ने इसका एक बड़ा सुंदर उनके समझ में आने लायक तरीके से बताया। संत तो समर्थ हैं, सामने वाले श्रोता का जैसा दर्जा होता है उसी तरीके से समझाने में वो समर्थ हैं। तो बाप जी साहब ने उनको फर्म, वो मील के इंचार्ज थे, पाली में एक मील है, उसके वो सबसे बड़े अधिकारी थे। उन्होंने जब प्रश्न पूछा तो बाप जी ने कहा कि देखिए, आपके यहाँ इंजन चलता है, इंजन पर एक पट्टा लगा हुआ है, उस पट्टे से पुली चलती है और पुली के, पुली के, पुली जब चलती है पट्टे और चक्के पर, चक्का चला तो उस चक्के से बाद में और कई चक्के बंधे हुए होते हैं वही पट्टों के द्वारा, और उनसे पूरी मील चल जाती है। तो बाप जी ने कहा कि जो शक्ति चक्के पर, चक्के के चलने से हमें दिखाई दी कि बड़े वेग से चक्का चल रहा है, इसके अंदर पावर है, वह पावर जो है पट्टे के द्वारा दूसरे मील की मशीनों पर गया और सारी मील चल गई। तो ये बताइए कि ये चक्का और पट्टा पर आने के पहले भी शक्ति थी कि नहीं थी? बोला शक्ति तो थी, कहाँ थी? आसमान में रही होगी और तो कहाँ थी, क्योंकि हमारे यहाँ तो आसमान ही अवकाश है।
बाप जी ने कहा, ठीक है, यही बात है। चक्के और पट्टे पर आने के पहले शक्ति मौजूद थी, लेकिन जब चक्के और पट्टे पर आई तब हमने देखा कि ये बड़ी पावरफुल ताकत है, ये शक्ति है और इसने मील को चला दिया। ठीक यही प्रेमी और प्रीतम के पहले प्रेम था, लेकिन वो ज़ाहिर नहीं था। जब प्रेमी और प्रीतम हो गए तो उनके बीच के संबंध को हर कोई भांप सकता है, महसूस कर सकता है, देख सकता है, अनुभव कर सकता है। तो प्रेमी और प्रीतम प्रेम को ज़ाहिर करने के लिए रचे गए, यही सूरत और शब्द हैं। यही निर्मल चैतन्य और सत्य शब्द सतगुरु शब्द है। निर्मल चैतन्य की धार का नाम सूरत है और शब्द और उसके भंडार का नाम नाम है, शब्द है, प्रीतम है। तो जगत जिसका ये कुल बनाया हुआ है, वही सब घटों में समाया हुआ है। वह सब घटों में किस तरह से समाया हुआ है? शब्द रूप होकर के। यानी रचना बाद में रची गई, रचना की आदि यानी शुरुआत सदगुरु शब्द के प्रकट होने से हुई। सदगुरु शब्द ही रचना का मूल है, आदि है, यही आदि नाम है, मूल नाम है, निज नाम है। बाद की तमाम रचना और रचना की अनंत शक्तियाँ, बाद में एक शक्ति से अनंत शक्तियाँ हुई, वो सारी शक्तियाँ सतगुरु शब्द या सतगुरु नाम की शक्ति से शक्ति ग्रहण करती है। सर्व शक्ति ईश्वर, सब शक्तियों को शक्ति देने वाला सदगुरु नाम है और वह रचना के कण कण में व्याप्त है। यानी निर्मल चैतन्य रचना के कण कण में व्याप्त ही हो। जहाँ चैतन्य है वहीं रचना होगी, वहीं जीवन होगा, वहीं अस्तित्व होगा। जहाँ चैतन्य नहीं है, शुद्ध जड़ता तो कुछ होती ही नहीं। शुद्ध चैतन्य तो होता है, लेकिन शुद्ध जड़ता यानी जड़ का भी एक आकार है, जड़ का भी एक पावर है, जड़ भी एक ठोस वस्तु है। अंधेरा को जड़ कह सकते हैं, लेकिन अंधेरा भी एक वस्तु हो गई। प्रकाश है तो कहीं अंधेरा है, और शुद्ध अंधेरा कुछ होता नहीं, अंधेरे में कुछ किरणियाँ तो होगी ही होगी। इसलिए बापजी साहब से जब एक दूसरी जगह यह प्रश्न पूछा कि बापजी साहब माया क्या है, तो बापजी ने कहा माया क्या है, माया तो कुछ भी नहीं है, अवस्तु है। इसे वेदांतियों ने, अद्वैतवादियों ने झूठ कह दिया, ये कोई वस्तु ही नहीं है, पदार्थ ही नहीं है, केवल ब्रह्म है। लेकिन बाप जी ने फरमाया नहीं, ऐसा नहीं है, केवल ब्रह्म कुछ होता ही नहीं। ब्रह्म के पीछे झूठ का आभ, सत्य का आभास होता है, तभी तो ब्रह्म होता है। इस बात को रामचरितमानस में गोसाई जी ने भी फरमाया कि सीपी में चांदी का भ्रम होता है, मृग तृष्णा में जल का भ्रम होता है। तो भ्रम क्यों होता है? कहीं चांदी का अस्तित्व है तब सीपी के अंदर हम चांदी की भावना करते हैं। रस्सी में सांप का भ्रम होता है तो कहीं सांप का अस्तित्व ही नहीं होता तो रस्सी में हम सांप जो हमें दिखाई देता है उसको हम सांप क्यों मानते, कुछ और मानते।
हमें मालूम ही नहीं होता कि सांप कुछ होता है, जगत में सांप होता ही नहीं, तो रस्सी में ही हम फिर सांप की कल्पना नहीं करते। तो कहीं सांप का अस्तित्व है इसलिए रस्सी में सांप की कल्पना की जा सकती है। तो इसलिए सत्य के बगैर तो भ्रम भी नहीं होता। भ्रम का अस्तित्व भी सत्य की भित्ति पर टिका हुआ है। एक चलचित्र चलता है सिनेमा में, या हम देखते हैं जैसे अब घर में टीवी आ गया, टीवी के अंदर शाम को समाचार सुनते हैं, कई तरह के प्रोग्राम आते हैं, कुछ दृश्य चलते हैं। क्या हमारी टीवी के अंदर वो इंसान बैठा है जो बोल रहा है? नहीं, लेकिन कहीं पे बोल रहा है तब टीवी के अंदर भी आ रहा है। इसलिए झूठ का भी आधार सत्य ही है, झूठ टिकेगा कहाँ? इसलिए माया का आधार भी सत्य ही है। इसलिए बाबू साहब ने कहा कि अंधेरा का अस्तित्व नहीं होता। अंधेरा क्या, अंधेरे से तात्पर्य यह कि जहाँ प्रकाश की कमी है उसका नाम अंधेरा। प्रकाश की कुछ किरणें अंधेरे में भी जरूर ही होगी। इसी तरह से इस प्रश्न का उत्तर यह हुआ कि माया उसका नाम है जहाँ चैतन्य की अत्यंत ही कमी है। तो जगत जिसका वह यह कुल बनाया हुआ है वही सब घटों में समाया हुआ है। तमाम जितने प्राणी यानी जीव मात्र, जितने जीव हैं उन सब के घट में वही मालिक का नूर या वही सत्य देश का चैतन्य, वही सत्य देश का सतशब्द या सतगुरु शब्द विराजमान है। अब प्राणी से मतलब हो गया जीवित प्राणी यानी जीव जो सजीव हैं, लेकिन निर्जीव वस्तुएँ, निर्जीव वस्तुएँ भी उसी का रूप है। ये इस बात का और आगे गहरी व्याख्या यह है कि प्राणी मात्र का मतलब ये नहीं है कि सजीव यानी चलते फिरते प्राणी ही उसका रूप है। जो जड़ वस्तुएँ हैं वो कहाँ से आई? सूरज चाँद सितारे कहाँ से आए? पृथ्वी आकाश कहाँ से आए? नदी तालाब सरोवर जंगल वन, वन में तो फिर सजीव चीज़ें आ गई क्योंकि पेड़ पौधे सजीव हैं, लेकिन जिनको हम निर्जीव मानते हैं, पत्थर और पहाड़, नदियाँ और सरोवर, सूरज चाँद सितारे, अनंत पृथ्वियाँ, अनंत लोक, अनंत आकाश गंगाएँ, अनंत सौर मंडल, उनके अंदर अनंत तारे, अनंत ग्रह नक्षत्र और उनके अंदर बसने वाले अनंत प्राणी, ये सब उसी एक का धरा हुआ रूप है। एक यानी जो अनादि अवस्था में, सर्वोच्च अवस्था में जिसने ये जगत कुल बनाया है, तमाम रचना रची है, वही इन सब रूपों में प्रकट हुआ है।
अब इन रूपों में कुछ अच्छे हैं, कुछ बुरे हैं, कुछ रंगीन हैं, कुछ बेरंगे हैं, कुछ सुंदर सुरंगे हैं, कुछ बेरंगे हैं। सुरंगे और बेरंगे यानी अच्छे और बुरे से क्या तात्पर्य? कुछ सच हैं, कुछ झूठ हैं, कुछ भले हैं, कुछ बुरे हैं, कुछ प्रकाशवान हैं, कुछ अंधेरे हैं। और प्रकाशवान अंधेरे से मतलब अच्छाई और बुराई से भी है और प्रकाश और अंधेरे से भी है। किसी के घट प्रकाशित हैं, किसी के घट में अंधेरा है। कोई भला सोचते हैं, कोई बुरा सोचते हैं, कोई ब्राह्मण है, कोई दानव है, कोई कसाई है, कुछ देवता है। जगत में कुछ अच्छी चीज़ें हैं, जगत में कुछ बुरी चीज़ें भी है। ये बुरा और अच्छे का नजरिया तो हमारा है, उस स्तर पर बुरा और अच्छा कुछ होता ही नहीं। हमारे स्तर पर होता है। हमारे स्तर पर कुछ पाप हैं, कुछ पुण्य हैं, कुछ भलाई के काम हैं, कुछ बुराई के काम हैं। एक मालवा देश है, एक मरुस्थल भी है। एक कसाई होता है जो जीवों की जान लेता है, एक ब्राह्मण देवता है जो पूजनीय होते हैं। तो देवता, दानव, रात दिन, पाप पुण्य, स्वर्ग नरक और अपवर्ग यानी मोक्ष भी, और अधोगति यानी चौरासी में जाना, जड़ योनि में, त्रिजग योनि में पहुँच जाना, कहीं चेतनता कम है, कहीं चेतनता ज़्यादा, इतना ही फर्क है बस। चेतनता सब जगह समान नहीं है। जहाँ चैतन्य ज़्यादा है वहाँ पवित्रता है, वहाँ अच्छाई है, वहाँ प्रकाश है, वहाँ सुंदरता है। जहाँ चेतनता कम है वहाँ पे कुरूपता है, वहाँ अंधेरा है, वहाँ मलिनता है, विचारों में भी मलिनता। दो अलग अलग शख्स होते हैं, एक के विचार सुंदर हैं, दूसरे वो सबका भला करता है। एक के विचार बुरे होते हैं, वो दूसरे का बुरा ही सोचता है, बुरा ही करता है और उसमें घबराता नहीं। इसी तरह के प्राणियों को पुराने समय में शास्त्रों ने, ऋषि मुनियों ने अलग अलग वर्ग कर दिया। एक देव वर्ग है, दूसरा राक्षस वर्ग है, तीसरा बीच में न्यूट्रल है, वो इंसानों का नर समाज है। तो जितनी रंग बिरंगी चीजें हैं, हर एक से जो होगी वे रंगी बिरंगी, या से यानी वस्तु, से ये फारसी का शब्द होगा शायद। हर एक से यानी हर एक तरह की चीज, चाहे अच्छी है चाहे बुरी है, चाहे भली है चाहे बुरी है, चाहे अच्छी है चाहे बुरी है, चाहे असुंदर हैं चाहे सुंदर हैं, चाहे कुरूप हैं, हमें अच्छी लगती है या न लगती है, ये हमारे इस समय की मानसिकता और हमारी दशा जिन परिस्थितियों में है उनके दायरे में हम सोचते हैं, इसलिए बुरी है। इसलिए कोई कहते हैं, कल एक व्हाट्सएप पर मैसेज आया था अपने एक सत्संगी का दिया हुआ, जो मालिक इतना दर्द देता है, यानी कोरोना का समाचार था कि 22 आदमी रात को ऑक्सीजन का प्लांट बंद हो गया, खराबी आ गई, नासिक के एक अस्पताल में भर्ती थे, ज़्यादा मरीज थे, लेकिन 22 आदमियों की आधे घंटे में मौत हो गई। आधे घंटे में वो प्लांट रिपेयर कर दिया गया, तब तक 22 आदमियों तो चले गए और कई 35 के लगभग की हालत ख़राब हो गई। इस समाचार को पढ़ करके अपने एक ही अपने मिलने वाले सत्संगी ने एक मैसेज किया कि जो परमात्मा इतना दर्द देता है उसकी हम पूजा करते हैं, लेकिन ये सोच त्रुटिपूर्ण है। ये दर्द परमात्मा देता है कि नहीं देता है, कि ये दर्द है या नहीं है, इसमें मालिक की दया है या नहीं है, ये समझने की अभी हमारी बुद्धि नहीं है। लेकिन मालिक जो कुछ करता है सुंदर ही करता है और इसमें असुंदर कुछ होता नहीं। सुंदर असुंदर हमारे सोचने के अलग-अलग पैमाने हैं, अलग-अलग मापदंड हैं। अब हम आ, ये जो मैं आगे बोल रहा हूँ, ये मेरी सीमित बुद्धि और ओछी बुद्धि से बोल रहा हूँ। हो सकता है ये अधूरी बात हो, हो सकता है ये त्रुटिपूर्ण हो, हो सकता है पूरी तरह से गलत हो, हो सकता है इसमें कुछ सच्चाई हो। ये महापुरुषों की कही हुई बात नहीं है, इसलिए मैंने ऐसा पहले निवेदन किया। कुछ भी सुंदर और असुंदर उस मालिक के स्तर पर नहीं होता, वहाँ कुछ भी गलत होता ही नहीं है। जो कुछ होता है उसे सुंदर ही माना जाना चाहिए और वास्तव में सुंदर ही है। हम हमारी दशा का विचार करें, ऐसा कलयुग का खोटा समय है। खोटा समय का मतलब बाहर से जो खोटा है उस खोटाई को छोड़ दें कि बाहर से तो मलिनता है, अल्प जीवन है, साधनों की कमी है, ऐसे ऐसे वायरस नए नए आने लग गए हैं कि जो चाहे जब बड़ा संकट खड़ा कर देते हैं। छोटा सा वायरस दिखता नहीं, आंखों से तो कभी नहीं दिखते वायरस, लेकिन ये वायरसों में भी अत्यंत सूक्ष्म वायरस है जो इस समय फैला हुआ है। खतरनाक इतना कि पूरी दुनिया की सारी व्यवस्था को इसने लकवाग्रस्त कर दिया। थोड़े दिन पहले तक सोच रहे थे चलो अब ये बीमारी जाने लग गई है, चल, तब तक तो पलट के वापस आ गया और नए रूप में आ गया और सारी कोशिशें फेल। इतनी ऑक्सीजन बनती है, वो सारी ऑक्सीजन कम पड़ने लग गई, धड़ाधड़ धड़ाधड़ बड़ी तेज गति से लोग बीमार होने लगे और जाने भी लगे।
लेकिन हम ये सोचें कि इस कलयुग में जो मैंने कहा कि बाहरी खोटाई या बाहरी जो असुंदरता या बाहरी जो ओछापन है, बाहरी जो नीचता है, बाहरी मलिनता है, इसकी तो कीमत कम है, इसका तो ज़्यादा महत्व नहीं है। ज़्यादा महत्व तो हमारे विचारों की मलिनता से है। देखें कलयुग में कैसा हमारा मलिन मन हो गया है। एक दूसरे की कोई मदद करना नहीं चाहता। जो मदद करते हुए दिखते हैं वे केवल सतही स्तर पर हैं, सतही यानी ऊपरी लेवल पर, दिखावे के स्तर पर। दिखावे के स्तर पर नहीं हो तो अभी का ही एक ताज़ा उदाहरण और ले लेते हैं। लगभग दस एक दिन पहले का एक समाचार है कि बनारस में जहाँ शवों का अंतिम संस्कार होता है, वहाँ पर लाइन लंबी लगी हुई है, मरीज सारे कोरोना से आ रहे हैं, उनके साथ आने वाले डरते हैं, अब ये तो गया सो गया, हमारे अंदर ये बीमारी फैलने का पूरा संभावना, हम लाश को उठा करके लाएं, लाश के साथ आए, नहीं आए तो जाएं कहाँ, हमारे घर का सदस्य था, अब गया सो तो गया, वापस आने वाला नहीं, अब हमें किसी को लेके जरूर जाएगा। तो वो परेशान, पता नहीं कब तक नंबर आएगा, और लाश के पास बैठे रहे, एक लाश नहीं, आगे पीछे की सारी लाशें इसी बीमारी की है, तो बीमारी फैलने का पूरा का पूरा खतरा तो है, डर रहे हैं मन में। तब वो उससे पूछते हैं शमशान गृह के अधिकारी से, कब तक नंबर आएगा? वो कहता है कि आठ दस घंटे तो लग ही जाएंगे। बोला खर्चा कितना आएगा? वो बता देता है, मान लेंगे, वो बता दे पाँच हज़ार खर्चा आएगा बिजली से जलाने में। वो कहते हैं भैया छः हज़ार हम दे के चले जाएं, तुम कर दोगे क्या संस्कार? बोला हाँ वैसे ही तुमको थोड़ी नज़दीक आने देते हैं, मैं तो कर ही दूंगा, तुम मुझे पैसे दे जाओ, समय पे कर दूंगा नंबर आने पर। तो उन्होंने ऐसा ही किया, उसने जितना खर्चा बताया उससे हज़ार पाँच सौ ज़्यादा दिए। बोला भैया कल आकर के हमारी भस्मी का पैकेट ले जाएंगे, वो आप पैक करके रख देना, वो इधर उधर गड़बड़ नहीं होवे, उस पर नाम सही लिखना, वही देना जो हमारे रिश्तेदार का है। बोला वही दूंगा। वो छोड़ के चले आए। और ऐसा तो फिर कहाँ गया प्रेम? इसके बगैर तो हम रह नहीं सकते, तुम दुनिया से चले जाओगे, उसके पहले परमात्मा मुझे उठा ले, ऐसी बातें तो बोलते हैं ना अपन सब, सभी सुनते भी हैं, वो सब बातें कहाँ गई? तो ये जो प्रेम है, जो दिखावा है, जो मददगार हाथ दिखते हैं, कुछ असली निर्मल आत्माएं हैं, उनमें होगा ज़रूर, लेकिन आम तौर पर सतही यानी ऊपरी लेवल का है, दिखने मात्र का है। कहते हैं पिछली महामारी जब फैली थी प्लेग वाली, तब वो प्लेग गांव तक फैल गया था। अभी ये बीमारी गांव तक उतनी नहीं फैली, गांव तक फैल गया था, घर घर में फैल गया था, और पता नहीं कितने आदमी गए उन दिनों में, गणना का सिस्टम कमज़ोर था।
तो लोग गाँव के अंदर लाशें पड़ी थी, घरों के अंदर उठाने वाले नहीं थे, और लोग बैलगाड़ी पर लाद लाद करके पांच पांच सात सात लाशें एक के ऊपर एक डाल करके जंगल में ले जाके छोड़ जाते थे, अंतिम संस्कार नहीं हो पाता था। और जो इस तरह का काम करते थे, घर में घर का कोई सदस्य लेकर के गया, वापस आता था तब वो कहता था मेरे गले में दर्द शुरू हो गया। इतना कहते ही लोग डरते, अरे अलग हो जा, अलग हो जा, दूर हट, दूर हट। क्यों? गले में गांठ होती थी, बुखार आता था, वो कहता मुझे बुखार हरारत महसूस हो रही है, मुझे गले में दर्द महसूस हो रहा है। तब तक लोग कांपने लग जाते, डरते थे, अरे इसको हटाओ, ये तो वैसे ही मरेगा कल, अब अपने को और मारेगा। और ये दशा इस समय भी है। अस्पतालों में जो मरीज हैं इस बीमारी के, उनके साथ घरों के परिजनों को नहीं रहने देते, रिश्तेदारों को, सेवा करने वालों को हटा देते हैं, बोला कि बीमारी फैल जाएगी, तुम बाहर बैठ जाओ, सेवा हम करेंगे। अस्पताल वाले पीपीई किट पहन करके भूत जैसे वो सब बने हुए हैं और वो करते हैं सेवा। वो क्या करते हैं, सरकार ने ड्यूटी लगा दी, इसलिए उनको काम तो करना पड़ता, हाजिर तो वहाँ रहना पड़ता। मरीज आवाज़ लगाता, हाथ से इशारा करता, एक कंपाउंडर भैया इधर आ, भैया सुनता ही नहीं है, वो सो, वो तो सोचता है इसके पास जाऊँगा तो बीमारी फैल जाएगी। अब वो पानी पीना है उसको, प्यास से मर रहा है, कोई तकलीफ हो रही है, दर्द हो रहा है, वो सुनाना चाहता है, कोई सुनने वाला नहीं है, क्योंकि बाहर तो खबर आती ही नहीं है। तो ज़्यादातर मरीज तड़प तड़प के मर रहे हैं। सारे रिश्ते नाते, सेवा का व्रत, जो ट्रेनिंग पूरी करने के बाद में डॉक्टरों को, नर्सों को, कंपाउंडरों को जो शपथ दिलाई जाती है कि मैं सेवा भावना से इस प्रोफेशन में, इस रोजगार में आया हूँ और सेवा करूँगा, वो कहाँ गई? तो ये सारे नाते रिश्ते झूठे हैं। तो ये सारे के सारी मलिनता कलयुग की हमारे बुद्धि में हावी है, बुद्धि मलिन है। कितना पापाचार बढ़ गया है। आम तौर पर सब लोग मांसाहारी हैं, मार मार के खा जाते हैं, मार मार के जब खा जाते हैं और उनको वापस इस तरह से थोड़ा दंड कुदरत देती है, तब हम ये ट्वीट कर देते हैं, तब हम ये हमारा कमेंट डाल देते हैं कि वो परमात्मा जो इतना दर्द देता है उसको हम पूछते क्यों हैं। हमने पहले नहीं सोचा कि मनुष्य समाज ने कितना अन्याय किया है। लगभग 12-13 लाख की तो हमारी आर्मी है, थल सेना, और उसमें से 90% लोग मांसाहारी हैं। उनके लिए रोज़ाना मीट पकता ही पकता है। तो और बाकी हम देखते हैं ना आसपास में सब जगह, केवल यही एक पाप का नमूना नहीं है, कितने अत्याचार दूसरे होते हैं, लोग दूसरे का धन हड़प लेते हैं, संपत्ति हड़प लेते हैं, हक मार लेते हैं, और उसके अलावा जो निर्बल होता है उसके ऊपर सब अत्याचार करते हैं। औरतें निर्बल होती तो उनके साथ जो ना अन्याय, अत्याचार, बलात्कार क्या क्या नहीं होता। सारी बातें रिपोर्ट नहीं होती, रिपोर्ट होती तो क्या कर लेंगे। दुनिया में ऐसे ऐसे क्रूर शासक अब भी हैं, इस जमाने में भी।
कि जिनकी सनक ही कानून होती है तो, तो उसका फल या दंड समाज को नहीं भुगतना पड़ेगा। और ये फल और दंड की व्यवस्था परमात्मा ने, मालिक ने दया करके की है, नहीं तो हमारा मन और ज़्यादा अत्याचार करेगा, प्राणियों का जिंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए इनकी बुद्धि को ठीक करने के लिए कुछ सज़ा, हमारे जैसे मलिन मन को ठीक करने के लिए कुछ सज़ा का इंतज़ाम इसलिए किया गया है कि इससे फिर वो मन सज़ा पा करके ही ठीक होने वाला है। इसलिए परमात्मा की तो हर मौज में दया शर्तिया है। जरूरी नहीं है कि जितना अपन समझते हैं वो दया की आखिरी सीमा, वो दया की आखिरी सीमा तो और होगी, लेकिन निश्चित तौर पे वो दयालु है, इतना हम महसूस कर सकते हैं थोड़ा बहुत। जो इतना भी महसूस नहीं कर सकते उन पर भी कभी दया होगी तो वो महसूस करेंगे कि हर मौज में दया है। तो हर चीज़ जब उसी का रूप धरा हुआ है तो कौन किस पे अत्याचार करता है। यदि इस तरह का दर्द या समाज में कोई खोटा समय आ गया है तो दुख तो वो मालिक ही पा रहा होगा। वही सब में व्याप्त है, वही सब में समाया हुआ है। तो बीमार के तौर पे जो दुख पा रहा है वो भी मालिक ही है, और जो सेवा कर रहे हैं वो भी मालिक के ही रूप हैं, और जो व्यवस्था के अंदर कमी आ गई है वो भी मालिक का ही रूप है, और ये वापस जब सुधर जाएगी वो भी मालिक का ही रूप है। जब उसके बाहर कुछ है ही नहीं, जब उसके अंतर्गत ही है, तो दोष क्यों देना? कोई अपने आप को ठीक करने का, अपने किसी एक हमारे शरीर के अंदर एक फोड़ा हो जाए और उसको ठीक करने के लिए हम जो ना उसके ऊपर पुलटिस का सेक करें, वो फोड़ा फूट जाए, उस पर नस्तर से चीरा लगवाएं फूट जाए, तो वो हमा, हमारे शरीर के भले के लिए ही कर रहे हैं। कष्ट भी हम ही पा रहे हैं, कर भी हम ही रहे हैं, कष्ट है भी हमारे अंदर ही, और ठीक होने का उपाय भी हम ही कर रहे हैं, और वो वाजिब है इसलिए कर रहे हैं। इसलिए सीमित दायरे से उस असीम का मूल्यांकन नहीं किया जा सकता। संतों ने फरमाया, हर एक से जो होगी न कोई नहीं दूसरा कोई है उससे न्यारा, वो अपने में आप ही बुलाया। कुछ भी उससे अलग नहीं, कुछ भी उससे जुदा नहीं, कुछ भी उसके दायरे के बाहर नहीं, सब कुछ उसके पेटे के अंदर है। पेटे के अंदर उसके सीमा के अंतर्गत, यानी उसी के कलेवर में है। हम सब भी उसी का रूप हैं। नहीं दूसरा कोई है उससे न्यारा, वो अपने में आप ही बुलाया हुआ है। अपने में आप ही बुलाया हुआ कैसे है कि एक आदमी मर रहा है, मदद मांग रहा है, दूसरा एक ऐसा है जो उसकी मदद कर भी रहा है, एक ऐसा है जो उसकी मदद नहीं भी कर रहा है। एक अपने कर्मों के वश मुर्गे या बकरे या किसी चौरासी की योनि में जाकर के अटक गया है, दूसरा शिकारी या हत्यारा बनके उसकी हत्या कर रहा है। दोनों रूप उसी के हैं। एक बचना चाहता है, एक उसको पकड़ के मारना चाहता है। ये इस समय भूले हुए स्वरूप में है दोनों।
वही मालिक इस रूप में आकर के अपने आप को स्वयं को भूल गया है। तो जान बचाने के लिए कोशिश करता है, एक उसकी जान लेने की कोशिश करता है, एक कष्ट देने की कोशिश करता है, एक उसका कष्ट निवारण करने की कोशिश करता है, एक उसे ज़्यादा कष्ट और पहुंचाने की कोशिश करता है। ये क्या है? ऐसा क्यों करता है? वो मालिक ही है तो वो ऐसा क्यों करता है? क्यों भूला हुआ है? कहाँ भूल गया? अपने आप में ही भूल गया। अपने आप में भूलने का एक मतलब यह भी किया कि वो अहंकार के दायरे में आया तो अपने मालिक रूप को भूल गया। ये भूल गया कि मैं सच्चिदानंद घन की अंश हूँ, मैं सत्य पुरुष सदगुरु दयाल की अंश हूँ, मैं सत्य की अंश हूँ। ये भूल गया तो झूठ से बड़ा झूठ वाला आचरण खुद करता है, डरता है, डराता है। ये सब क्या है? भूल गया है इसलिए। अपना स्वरूप को पहचान लेगा तो क्यों तो डरेगा और क्यों डराएगा, क्यों दुख पाएगा और क्यों किसी को दुख देने की सोचेगा। लेकिन जब भूला हुआ तब तक तो वो बात सही है, जब तक ये भूल निकल नहीं जाएगी तब तक वो दशा भी कायम रहेगी। तो वही मालिक अपने में आप ही बुलाया हुआ है, दूसरा कोई उसको बुलाने वाला भी नहीं। कहते हैं कि जब मालिक सर्वसमर्थ है, सर्वशक्तियों का भंडार है, सर्व का ज्ञाता है, तो ये जीवात्मा भी सर्वज्ञाता है, सर्वशक्तिमान भी है, अविनाशी भी है, निर्मल है, चैतन्य है, सच्चिदानंद घन की अंश है, सच्चिदानंद घन है। सत चेतन घन आनंद राशि, सत चेतन और आनंद का भंडार है, अविनाशी है ये सूरत जीवात्मा भी। तो इसलिए जब ऐसे सच्चिदानंद घन होकर के भी ऐसे काम करता है जो असत्य है, सत्य के, सत्य का घन होकर के असत्य का काम करे, आनंद का घन होकर के दुख रूप काम करे और दुख पाता हुआ दिखाई दे, दुख से त्राई त्राई भी करता हुआ दिखाई दे, सुनाई दे, तो वो क्या है? अपने में आप ही भूल गया इसलिए है। नहीं दूसरा कोई है उससे न्यारा, वो अपने में आप ही बुलाया हुआ है। हर एक से जो हैगी जो रंगी बिरंगी, ये जलवा उसी का दिखाया। तो ये बड़ी सुंदर रचना है। दुख भी इसका एक छोटा अंश है, कुरूपता रचना में है ही नहीं, लेकिन सुंदरता के पैमाने के लिए किसी को किसी की तुलना में सुंदर कहा जाता है, किसी को किसी की तुलना में सुख रूप कहा जाता है। यदि सब समान रूप से सुखी हों तो फिर सुखी किसको कहेंगे? यदि समान रूप से चौबीसों घंटे बारह बजे का सूर्य ऊपर आसमान में होता है, वहीं पे स्थिर रहता, न आगे जाता न पीछे जाता, न रात होती न सुबह होती न शाम होती, तो हम दिन किसको कहते, धूप किसको कहते? जो हर समय है वो तो धूप ही धूप है, धूप है कि अंधेरा है क्या पता। अंधेरा है तो धूप की कीमत है, रात है तो दिन की कीमत है, सुख है दुख है तो सुख की कीमत है। ये पैमाने हैं, इनके ऊपर इनका विपरीत शक्तियों के ऊपर शक्तियों का अस्तित्व टिका हुआ है, क्योंकि ये सारी शक्तियां अधूरी है।
एक सर्वोच्च शक्ति सत्य शब्द की है, वही पॉजिटिव पावर है, वही सब शक्तियों का आधार है, सबको शक्ति देने वाली है। इसलिए जितनी भी रंग बिरंगी चीज़ें हैं वो सब उसी का जलवा है। जलवा यानी उसी का नूर है, उसी का प्रताप है, उसी का इजहार है, उसी की, उसी के प्रकाश का फैलाव है, उसी की शोहरत का फैलाव है, उसी की महिमा का फैलाव है। वो किसी भी तरीके से ये कहा जा सकता है कि उसी जैसे सूर्य है, सूर्य में से प्रकाश निकलता है, ये सूर्य के प्रकाश का फैलाव है, ये सूर्य का जलवा है, ये सूर्य की जात है, ये सूर्य का स्वभाव है, ये सूर्य का प्रताप है। इसी तरह से ये उस मालिक का जलवा है। ये जलवा उसी का दिखाया हुआ है, उसी की अकल में ये आती है बातें जो कुछ वेद संतों से पाया हुआ है। ये चूँकि बातें कुछ गूढ़ ज़्यादा हैं, समझाने के प्रयत्न से भी समझ में आना सरल नहीं है। मैंने इतना कह दिया तो ये इसकी व्याख्या नहीं होगी। हो सकता है कि ये जो मालिक की महिमा का महासमुद्र है, इसके तो हम किनारे को भी नहीं छू सकते, पता नहीं कितनी गहरी है महिमा, आज तक कोई था नहीं पा सका तो हम क्या था पाएंगे। तो ये बातें समझ में आना भी मुश्किल, समझाना भी मुश्किल। केवल जो सच्चे संतों के कृपा पात्र सेवक हैं उनके कुछ कुछ समझ में आ सकती है। धर्मदास जी साहब कहते हैं पूरी समझ में तो उसी स्तर पे जाने पर आएगी, क्योंकि इस भूमिका पे समझ में आना, हमारी समझ का दायरा, हमारी भाषा का दायरा जिसमें हम किसी बात का वर्णन करते हैं, विचारों को व्यक्त करते हैं, फिर हम उन विचारों को ग्रहण करने वाली हमारी बुद्धि का दायरा, फिर वो परमात्मा तत्व जो बुद्धि, बुद्धि माया का अंग है, बुद्धि अहंकार का अंग है, और अहंकार जो है ना वो परमात्मा की विरोधी शक्ति है। तो बुद्धि परमात्मा की विरोधी शक्ति का एक प्रकट रूप है, वो कैसे उस परमात्मा को समझ सकती है? उल्लू कैसे सूरज की रोशनी की व्याख्या कर सकता है? कर ही नहीं सकता। कितना समझाओ नहीं समझ सकता। हम कितनी कोशिश कर लें इस बात को हूबहू समझ पाना असंभव है। एक बड़ी सुंदर कथा है इस बात की व्याख्या के लिए कि एक हंस था जो उड़ता हुआ किसी प्रदेश की यात्रा पर जा रहा था। तो उड़ते उड़ते कई दिन हो गए, एक ही दिशा में उड़ता हुआ जा रहा था। तो एक बड़ा पेड़ ऊपर दिखाई दे, शाम होने को समय आया तो उसने सोचा कि अब दिन अस्त हो रहा है, अब सूर्य भगवान अस्ताचल को जा रहे हैं, रात होने में थोड़ी ही देर है, मुझे किसी उचित सुरक्षित जगह पे विश्राम कर लेना चाहिए। तो ऊपर आसमान से नीचे एक बड़ा वट का पेड़ दिखाई दिया। सोचा कि इसी पेड़ पर आज रात को विश्राम कर लेते, पेड़ घना है, बड़ा है, सघन है, तो यहाँ पे जो है वो कोई शिकारी जानवरों का खतरा कम होगा। तो उस पेड़ पे आकर के किसी डाल के ऊपर वो रुक गया। पूरी साँझ हुई नहीं थी, फिर साँझ होने लगी। साँझ होते होते जब पूरी साँझ होने लगी, पूरी रात हो गई, तब उस पेड़ के ऊपर कोलाहल बढ़ गया। प्रातःकाल जब पाँच बजे के समय, जब भोर का समय, जब पीले बादल होते हैं, जब उषा काल होता है, उस समय पेड़ों पे चहचहाट शुरू होती है। सारी रात जो पक्षी विश्राम किए हैं चुपचाप, वो चहचहाने लगते हैं। उस पेड़ पर क्या हुआ कि जैसे अंधेरा पूरा होने लगा, कोलाहल बढ़ा, चहचहाट बढ़ी, सारे ही पक्षी बोलने लगे। उसने सोचा कि ये कैसी जमात है जो अब अंधेरा, जैसे जैसे अंधेरा हो रहा है तो आराम तो कर नहीं रहे हैं, रात के समय ज़्यादा ही चहचहाट हो रही है। तो उसने कहा, भाइयों काफ़ी देर हो गई, वो तो थका हुआ था, आराम करना चाहता था, उस कोलाहल में वो आराम कर नहीं पावे। तो उसने कहा, भाइयों अब देखिए रात ज़्यादा होने वाली है, ज़्यादा गिरती जा रही है, पूरी रात हो गई है, अब आप सब भी आराम कर लीजिए, रेस्ट कर लीजिए, जब दिन उगेगा तब फिर जो है ना सब बातें करना, नहीं तो आप न तो आराम खुद कर पाएँगे न मुझे करने देंगे। तो इस बात को सुनते ही बहुत सारे पक्षी चौंके जो उस पेड़ पे पहले बैठे थे। अरे ये कैसा नादान आ गया, ये कहता है कि कोई दिन होगा, दिन उगेगा तब हम जो है हमें बोलना चाहिए, ये दिन क्या होता है कब उगता है, ये इस समय है जो ये क्या है? तो बोले ये तो रात है। तो बोले कि ये लो, ये नई बात बोल गए, रात भी होती है कोई? अरे रात क्या होती है भाई, अभी तो बोलने का समय आया यार, कहता बोलो मत। उसने कहा भी दिन वो होता है जब सूर्य भगवान उगते हैं। तब एक नई नया प्रश्न खड़ा हो गया, सूरज क्या होता है? ले सूरज भी कोई होता है? तो उस पर जितने लोग दूसरे पक्षी बैठे थे सबने कहा सूरज तो कुछ होता ही नहीं। जो बुजुर्ग थे उनसे पूछा गया सूरज होता है, कभी आपने सूरज को देखा है? यह कहता है रोज सूरज उगता है, आपने किसी भी दिन देखा? उसने कहा सूरज तो होता ही नहीं, कभी हमने सुना ही नहीं, इसका अस्तित्व ही नहीं होता। सबने कहा कि ये जो नया पक्षी आया है ये कोई पागल है, पागल खाने से छूट के आया है, या किसी ऐसे मुल्क से आया है जो पागलों का मुल्क है, इसकी जात ही पागल नजर आती है, ये तो विचित्र विचित्र बातें करता है। अरे भाई सूरज क्या होता है हमें बताओ। तो उसने कहा सूरज तो भुवन भास्कर सूर्य भगवान सूर्य नारायण जो उगते हैं, जब तीन लोक को जीवन देते हैं, ले तीन लोक को जीवन देने वाले सूरज होता है, सूरज तो होता ही नहीं कोई। सबने मिलकर के कहा कि इससे दिमाग लगाना बेकार है, ये कोई पागल है। उस नादान और पागल उसको घोषित कर दिया। वो समाज उल्लुओं का था, उस पेड़ पर उल्लुओं का ही डेरा था, तो दूसरे पक्षी नजदीक जावे ही नहीं।
क्योंकि वो तो उल्लुओं का अपना अलग आचरण, तो उनके बीच में वो उसका निबाह नहीं होता दूसरे का, लेकिन वो परदेसी था तो आके रुक गया। तो हमारा ज्ञान जो है, हमारी जो बुद्धि और उसका दायरा जो हमारा जिसको हम ज्ञान कहते हैं, ये हो सकता है निरा अज्ञान हो, क्योंकि हम उल्लुओं के समाज से हैं, परमात्मा की महिमा को समझ नहीं पाते, तो हमारी ओछी बुद्धि से तोल करके क्या कह देते हैं कि लो परमात्मा जो सबको इतना दर्द होता है उसको हम पूजते हैं, उसकी हम वंदना करते हैं, उससे हम प्रार्थना करते हैं, उसके सामने दीन होते हैं, तो उनको ये विचित्र लगता है। लेकिन इसमें भी कोई दोष नहीं है, उल्लू भी प्राणी है और उसकी जो है समझ है वो भी परमात्मा की दी हुई है। आज उसी रूप में वही परमात्मा एक हंस के रूप में है और दूसरा उल्लू के रूप में है। एक ज्ञान है, दूसरा अज्ञान है, एक सुख है, दूसरा दुख है, एक रात है, दूसरा दिन है, एक पाप है, एक पुण्य है। ये सारे रूप किसके द्रव्य हैं? उसी एक मालिक के। है ताकत उसी में ही मुंह खोलने की जो कुछ वेद संतों से। ये बात समझने में इतनी मुश्किल है और मुझे लगता है कि मेरे लिए इस समय समझाना बहुत कठिन है। मैं समझ पाना ही मेरे लिए मुश्किल है, तो वापस समझाना तो, क्योंकि भाषा की, वाणी की, मेरी जीभ की सीमा है, एक शक्ति की छोटी दायरे की मलिन बुद्धि की मेरी समझ है, इसलिए ये समझ पाना और समझा पाना दोनों ही कठिन है। उसी में मुंह खोलने की ताकत है। महापुरुष कहते हैं ये बात सही है, जो कुछ वेद संतों से पाया हुआ है। और जब उस वेद को पाएगा या जिन संतों से, जिन गुरुदेव से ये वेद मिलेगा, तब गुरुदेव की महिमा समझ में आएगी कि गुरुदेव ने कुछ नहीं किया, जबान से अपने मुखारबिंद से कुछ फरमाए नहीं, और इशारे ही इशारे में, यानी अपनी दया दृष्टि से ही ऐसी समझ दे दी कि वो सब समझ में आ गया कि जो कभी समझ में आ नहीं सकता, जो शास्त्रों में लिखा हुआ नहीं है, लिखा हुआ है शास्त्रों में तो हम उसे समझ नहीं पाते। हम हमारी दृष्टि से परमात्मा पर दोषारोपण कर देते हैं, समझेंगे कैसे? लेकिन जिस दिन गुरुदेव की कृपा होगी उस दिन ये समझ में आएगा। इसीलिए उन गुरुदेव की बलियारी है कि जो अगम्य विषय है, जो अगम्य ज्ञान है, वो बिना किसी विशेष प्रयत्न के, विशेष कोशिश के, विशेष हमारी योग्यता के हूबहू समझा देते हैं। इशारे इशारे में समझ में आ गया, कुछ न कहने की जरूरत न सुनने की जरूरत। और धर्मदास अपनी उसी की फिक्र में करोड़ों की दौलत लुटाया हुआ है। ऐसे गुरुदेव सदा नहीं मिलते। जगत में गुरु तो बहुत हैं, लेकिन ऐसे सदगुरु, ऐसे ज्ञान प्रकाशी गुरु मिलने असंभव हैं, असंभव जैसे कठिन है। इसलिए धर्मदास जी साहब ने कहा, मैंने तो उनको हासिल करने के लिए कितने प्रयत्न किए हैं, कितना इंतज़ार किया है, कितनी तालाबेली, कितनी बेचैनी, कितना मैं मुंतजिर रहा उनका, और कितना धन भी खर्च हुआ, तब जाकर के वो मिले। तो धन का तो कोई वैसे उपयोग नहीं है इसमें, लेकिन उनके जीवन काल में ऐसा हुआ था। कहते हैं कि धर्मदास जी साहब की संपत्ति आज से लगभग साढ़े पाँच सौ साल पहले की घटना है ये।
550 वर्ष पहले रुपए की कितनी कीमत थी? वो आईने अकबरी में अबू फैजल ने लिखा है कि उस समय में एक रुपए का कितना अनाज आता था। एक रुपए में एक तोले से ज़्यादा सोना आता था। ये आज से लगभग सौ साल पहले एक रुपए का सवा सेर घी आता था, पच्चीस रुपए का एक तोला सोना था, आज से केवल सौ वर्ष पहले। तो उस समय पता नहीं क्या महँगाई का कितना कम दर्जा होगा। चार करोड़ की संपत्ति थी। कबीर साहब जी मथुरा में मिले धर्मदास जी साहब को, फिर उनके गांव बांधवगढ़ में भी मिले और मिले और उनको जागृत करने के लिए उनके ऊपर दया दृष्टि डाली, कुछ वार्तालाप हुआ, फिर वापस गुप्त हो गए। जिंदा वेश में आप जाकर के मिले थे। अब वो जागृत आत्माएं जो जगत में आती है वो उतनी सी रगड़ से ही उनके अंदर चिंगारी प्रकट हो जाती है। कट्टर सनातनी थे, कट्टर कर्मकांडी थे। सनातन तो सनातन धर्म तो बहुत बड़ा है। कर्मकांडी वैष्णव होते हैं वैसे थे। शालिग्राम जी रखना, उनका तिलक छापा करना, नहा करके उनकी पूजा करना। कबीर साहब ने कई तरह की लीलाएं की, वो तो अब समय नहीं है इसलिए विस्तार से नहीं कह सकते। कबीर साहब ने उनको जागृति में लाने के लिए कुछ अपनी दया दृष्टि डाली, कुछ वार्तालाप किया, फिर गुप्त हो गए। दोबारा मिले, फिर इस तरह से और हो गया। तीसरी बार मिले, इस तरह से और हो गया। फिर वापस कहाँ के हैं, कहाँ से आए हैं, इस बात का कोई अता पता धर्मदास जी को नहीं लगा। अब धर्मदास जी के मन में बेकली जगी कि महात्मा तो एक वो ही थे जो कुछ कहते थे उनके अंदर एक बहुत बड़ा अनुभव का प्रकाश पीछे दिखाई देता था। अब वो मुझे वापस कहाँ से मिले, वो ही मुझे परमात्मा का असली भेद दे सकते हैं और मिलेंगे कहाँ। इस चिंता में घुलने लगे, इस चिंता में आ, वो लीन रहने लगे, परेशान रहने लगे। तो उनके जो सलाहकार थे उन्होंने कहा कि ऐसा है कि सेठ जी वो पता नहीं कहाँ मिलेंगे, आप एक काम कीजिए, बहुत बड़ा भंडारा कीजिए, जितने बड़े बड़े महंत हैं, साधु हैं, अलग अलग गुट के हैं, अलग अलग पंथ के हैं, अलग अलग आचार्य हैं, अलग अलग संप्रदाय हैं, उन सबको निमंत्रण भेजें और सबको कहें कि भाई हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा विशाल से विशाल बारह महीने का लंबा चलने वाला ज्ञान गोष्ठी वाला ज्ञान समागम हो रहा है, आप उसमें आइए और आपके जो परिचित हैं, जिनको आप और जानते हैं, जिनको हम नहीं जानते, तो आप उनको भी हमारी तरफ से निमंत्रण भेज सकते हैं। उसमें तो उन्होंने ये निवेदन किया था कि एक एक महात्मा जी, एक एक महंत, एक एक स्थान के अधिपति मंडलेश्वर, महामंडलेश्वर, वो जो ना दस दस लोगों को कम से कम जरूर निमंत्रित करें अपने जान पहचान वालों को, और वो आगे जिनको निमंत्रण मिले वो एक एक जो है ना दस दस और जान पहचान वालों को निमंत्रण भेजें। इस तरह से उन्होंने सोचा कि लगभग पूरा हिंदुस्तान के सभी साधु समाज को निमंत्रण पहुंच जाएगा, बारह महीने का समय है, सब आएंगे ही आएंगे। सचमुच में ऐसा हुआ, बहुत बड़ा ज्ञान समागम यज्ञ रखा गया और धर्म सब लोग आए, उनके स्वागत सत्कार की व्यवस्था, उनके भोजन पानी सेवा की व्यवस्था की गई है। बहुत पैसा था, चार करोड़ रुपया उस समय के मूल्यांकन के हिसाब से धर्मदास जी की संपत्ति थी। विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम जिसको आजकल कहते हैं वो करते थे, उनके जहाज चलते थे पानी में। अब वो बहुत सारे साधु समाज आ गए और उसके बाद में धर्मदास जी एक एक दिन में एक एक अखाड़े में जाते, उनके जो मुखिया होते उनसे वो परमात्मा के भेद की वो बातें उस तरीके से पूछना चाहते थे जहाँ कबीर साहब ने कुछ इशारा करके छोड़ी थी। वो बातें तो कहीं मिली नहीं। कोई कहते थे कि कर्मकांड करना चाहिए, तीर्थ व्रत करना चाहिए, दान पुण्य करेंगे वही साथ जाएगा। कोई कहते थे कि इनमें कुछ नहीं रखा है, ज्ञान ही सब दुखों का निवारण करने का एकमात्र तरीका है। कोई कहते थे योग साधन करना चाहिए, कोई हठ योगी थे। धर्मदास जी का संतुष्टि नहीं होती थी। आशा करते करते लगभग बारह महीने को बीतने को आए और वापस कबीर साहब जी स्वयं या उनके जैसा ज्ञान देने वाला कोई मिला ही नहीं। तब निराश हो गए, सारी संपत्ति भी खर्च हो गई और एकदम निराश और दुख से गिर गए, तो बेहोश होके गिर गए। अपने उन्होंने भी अपना एक तंबू वहाँ लगा रखा था, धर्मदास जी साहब ने भी अपने तंबू में जब बेहोश हो गए तो कबीर साहब ने वहीं प्रकट हो गए। प्रकट होकर के बोला, धर्मदास किस चिंता में है? ये आवाज़ सुनते ही वापस जागृति आई, जैसे मरने वाले के शरीर में संजीवनी चली जाए, अमृत चला जाए, वैसे आंख खोल के देखा सामने वही खड़े थे जो पहले तीन बार मिले थे। तो बोला कि आप दयाल, कैसे दयालु हैं, कैसे आप हैं, इतने दिनों से मैं ढूंढ रहा हूँ, आप मुझे मिले ही नहीं, आए कहीं आपका पता ही नहीं, कितनी बार आप मिले और वापस चले गए। अब जो है मुझ पर दया कीजिए, मुझे अपना लीजिए, मुझे अपनी शरण में ले लीजिए, मुझे अपना सेवक स्वीकार कर लीजिए। और कबीर साहब ने कहा कि ये तो सब करेंगे, फुर्सत का काम है। फुर्सत का नहीं, मुख्य काम तो वही है, लेकिन इस समय, इस समय जिनको आपने निमंत्रण दे करके आदर सहित बुलाया है, उन सबको आदर सहित विदा कीजिए।
फिर आप, मैं आपके सब जिज्ञासाओं का समाधान करूँगा। तो बोला कि नहीं, आप पहले वापस पधार गए और इस तरह से वापस चले जाएँगे तो मैं आपको कैसे ढूंढ पाऊँगा। ये तो आपने दया करी जो इस समय यहाँ पता नहीं किस रास्ते से आए हैं, मैं तो बारह महीने से ढूंढ रहा हूँ, इस माहौल में आप मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया, आपका कौन सा तंबू है? बोला तंबू हमारा नहीं है, तंबू दूसरे महामंडलेश्वरों का ही है, लेकिन पहले आप इनको विदा करके आइए, हम वादा करते हैं कि नहीं जाएँगे। तब धर्मदास जी गए, सबको विदाई सम्मान पूर्वक की, सबको रवाना किया। तब आकर के कबीर साहब के पांव पकड़ लिए, तब कबीर साहब ने निज भेद दिया। तो निज भेद या सत्य ज्ञान जिसे कहते हैं, या सत्य देश का भेद या शब्द का भेद की रचना का आधार क्या है, मालिक का स्वरूप क्या हो सकता है, हमारी जीव की और शब्द की, मालिक की और गुरुदेव की सत्ता कैसी है, कैसे एक दूसरे पर अनन्य आश्रित है, और किस तरह से वापस ये जीव उस पीव में मिलकर के पीव हो सकता है, जिसे बाबजी साहब ने कहा नदी समुद्र में मिलकर के समुद्र ही हो जाएगी। ऐसा ये सारा संत मत का उपदेश कहें, दीक्षा कहें, ज्ञान कहें, भेद कहें, जब दिया तो उस बात के ऊपर यहाँ धर्मदास जी साहब ने लिखा है कि धर्मदास अपनी उसी की फिक्र में करोड़ों की दौलत लुटा। ये कोई सरल बात नहीं है। संतों का ये संत फरमाते हैं, जो पात्र नहीं है उनके ऊपर से बात निकल जाती। लोग कहते हैं पता नहीं क्या बोल रहे हैं, सब शास्त्र अलग तरह से कहते हैं, ये अपनी अपनी अलग ही अपनी ढपली अपना राग अलग ही निकाल रहे हैं, ऐसा करके उसकी बेकदरी कर देते हैं। और ऐसा ही संतों की मौज होगी, नहीं तो संत चाहें तो जब तक उनकी दया दृष्टि न हो, जब तक उनकी मौज नहीं हो, जब तक उनको स्वीकार नहीं हो, कोई जीव उनकी बात कैसे समझ सकता है। लेकिन धर्मदास जी उसकी कीमत यानी उसका मैं तो समझा रहे हैं, कीमत से मतलब यहाँ पैसे खर्चने से नहीं है, पैसे से वो ज्ञान नहीं मिलता। चार करोड़ या उससे ज़्यादा संपत्ति धर्मदास जी साहब ने खर्च कर दी तब वो ज्ञान मिला, इस ये नहीं कहना चाहते हैं। उसका मैं तो बता रहे हैं कि कितने प्रयत्न, कितनी लालसा, कितनी जिज्ञासा, कितना प्रबल जो है ना उनके मन में मुमुक्षता भी थी और सच्चे गुरुओं की सच्ची तलाश पैदा हो गई थी। तलाश में किस तरह से लगे थे और किस तरह से उन्होंने प्रयत्न किए, और उसी के अंदर ये रूपक भी बना कि सारी दौलत भी खर्च किए। तो उस बात का उल्लेख करते हुए कहते हैं धर्मदास अपनी उसी, वो तो बेहोश हो गए थे, उनके तो प्राण कंठ में आ गए थे। ऐसी लालसा होती है तब दया करके मालिक संत रूप में आकर के उसको अपनाते हैं। अपने तो ऐसे भाग्य नहीं है, उन्होंने अपने ऊपर तो उनसे भी ज़्यादा दया की है। ऐसे सत्पात्रों को मालिक इतनी मुश्किल से मिलते हैं और इतनी इतनी लालसा और इतनी तीव्र इच्छा होने पर, उतनी तीव्र उमंग होने पर, जिसको शौक कहते हैं, उमंग कहते हैं, प्रेम कहें, लगन कहें, ऐसी लगन होने पर जब मालिक दया करते हैं, हमारे अंदर तो ऐसी लगन भी नहीं है तब भी दया करी। इसीलिए हमारे वो बाप जी की बात समझ में भी कम आएगी, क्योंकि उनकी पात्रता अलग थी, उनकी पात्रता पूर्ण थी।
हमारी पात्रता तो नकली है, झलक मात्र भी नहीं है, लेकिन ये है संतों का भेद। ये धर्मदास जी साहब ने दया करके खोला कि न तो कोई उससे अलग है, न गुरुदेव, ये सब कुछ उस गुरुदेव के कलेवर में है। गुरुदेव ही मालिक भी हैं और पूरा जगत भी उन्हीं का रूप है, उन्हीं के चरणों के प्रताप से कायम है, यानी उन्हीं के चरणों से जो दया की धार, शब्द की धार सत्य देश से उतरी, उसी के ऊपर ये जगत टिका हुआ है, उसी वही सबको जीवन देने वाली है। तो ये सारा का सारा ये संतमत का भेद है। हूबहू तो न तो बताया जा सकता है। धर्मदास जी साहब ने इशारे में थोड़ा इतना गूढ़ भेद है, चार छः लाइन के भजन में कैसे इशारे में कहें, तो ये इशारा ही है वास्तव में। कभी बाप जी दया करेंगे तो हमारे भी समझ में आएगा। लेकिन इससे इतनी शिक्षा ले सकते हैं कि सब कुछ ईशावास्यमिदम सर्वम, ईशावास्योपनिषद है एक, उसका पहला श्लोक है कि तमाम रचना ईश्वरमयी है, ईश्वर का रूप है, ईश्वर के दायरे में है। उस पूर्ण से पूर्ण प्रकट होता है, तब भी पीछे पूर्ण ही बचता है। वो दूसरा श्लोक है ईशावास्योपनिषद का। वो वो क्या है कि पूर्णाय पूर्णमिदम, मुझे हूबहू याद नहीं रहता संस्कृत के श्लोक, लेकिन उसका हूबहू भाव यह है कि उस पूर्ण से यह पूर्ण प्रकट हुआ, यानी कि वो पूर्ण परमात्मा अपने आप में संपूर्ण थे, ऐसा नहीं कि उनमें कोई अधूरापन था इसलिए रचना रची गई, वो अपने आप में संपूर्ण थे। उनमें से ये जगत जो प्रकट हुआ, यानी जो रचना बाहर निकली, सृष्टि रचना हुई, ये भी अपने आप में पूर्ण है, क्योंकि पूर्ण की रच रचना है, पूर्ण के द्वारा रची गई है, तो ये भी अधूरी नहीं हो सकती। और पूर्ण में से पूर्ण प्रकट होने के बाद में जो शेष बचा वो भी पूर्ण ही है, ऐसा नहीं कि उसमें से कुछ निकल गया तो पीछे उनमें कोई कमी आ गई। तो ये है तो बहुत अगम बात, समझने लायक तो है नहीं। तो ऐसा ही वो अपने बाप जी का स्वरूप है, इसीलिए बाप जी का स्वरूप अचरज है, अकय है, अनाम है। सबसे पहले बाप जी ने कहा सतगुरु अचरज अकय अनाम, यानी वो आश्चर्यमयी है। अकय यानी कहने सुनने के बाहर है, नाम रूप से परे है, ऐसा उनका अद्भुत रूप है। ऐसी उनकी अपरंपार महिमा, अपरंपार लीला, अपरंपार मौज, अपरंपार दया, अपरंपार शक्तियाँ, सब कुछ अपरंपार, यानी किसी भी चीज़ की सीमा नहीं जो उनसे संबंधित है, क्योंकि वो स्वयं अपरंपार हैं, असीम हैं, अनंत हैं। उनकी दया भी अपार, उनकी महिमा भी अपार, उनका नाम रूप गुण यश लीला, उनकी रचना भी अपरंपार, कोई रचना का भी पार नहीं पा सकता। इस चौदह भुवन की रचना का भी हम कितनी भी था लेना चाहें, कितने हमसे ज़्यादा समझदार हो गए, और इसका था लेते लेते कई ऋषि मुनि कितने हो गए अब तक, अनंत हो गए होंगे, और सबने कहा कि वो तो नेति नेति है, तो सचमुच में ही नेति नेति है।
ऐसे अपना बाप जी का स्वरूप है और उन्हीं की रची हुई रचना है। वही परमात्मा है, वही जगत है, वही हम पर दया करने वाले हैं, वही हमें भवसागर में उनकी आज्ञा से ही हम आए हैं तो भेजने वाले भी वही हैं और इससे निकालने वाले भी वही हैं। जिस रूप को जिस समय में वो दया करके हमारी समझ में ला देते हैं, वही रूप जो है ना प्रभावी हो जाता है। तो इस समय जो है ना हम दया प्रार्थना करें कि हम उनका जो गुरु रूप है वही दयालु रूप है, वही बंदी छोड़ रूप है, वही जो है ना हमें मुक्तिदाता यानी बंधनों से निकाल करके अपने चरणों में मालिक के देश में वहाँ पहुँचाने वाला है। इसलिए हमें उसी की महिमा समझ में आए तो सब कुछ समझ में आ जाता है। वही हमारे लिए मंगलकारी है, वही हमारे लिए बंधनों से छुड़ाने का रूप है, बंदी छोड़ रूप है। इसलिए बाप जी साहब ने एक बड़ी दया करी माता जी साहब ने, जब हमें सुमरण करना बताया तो जो मालिक का निज नाम है उसका जो जाति वर्णात्मक रूप है सतगुरु दयाल, उस सतगुरु दयाल के साथ में बाप जी साहब ने बीच बीच में हमें ये आदेश दिया कि बंदी छोड़ सुमरण करना चाहिए, सतगुरु दयाल सतगुरु दयाल बंदी छोड़, क्योंकि इस समय हमारे को उनके किस रूप की ज़रूरत है, बंदी छोड़ रूप की ज़रूरत है। जेल में जो बंद है उसके लिए राजा आकर के, राजा तो सब तरह के हुक्म देता है, एक हुक्म से जेल के अंदर भी आता है, न्याय व्यवस्था भी कायम होता है, प्रजा का पालन भी होता है, शत्रुओं का मुकाबला भी होता है, जगत में अपनी प्रजा की भलाई के अनेकों काम उसके हुक्म से होते हैं, पूरी व्यवस्था वो चलाता है। लेकिन एक हुक्म ऐसा होता है जिससे जो खेल में के जेल में बंद है वो बाहर आ जाता है। तो हमारे लिए तो वही रूप जरूरी है अभी तो, क्योंकि हम तो जेल में हैं। हमारे लिए बंदी छोड़ और बंदी छोड़ रूप और बंदी छोड़ आज्ञा ही हमारी ज़रूरत है, सबसे बड़ी प्राथमिकता हमारी आवश्यकता वही है। इसलिए हमें उनके उस रूप को याद करना चाहिए। बाकी तो तमाम जगत उसी का रूप है, अच्छा बुरा कुछ भी नहीं है, सब बुरा बुरा तो कुछ होता ही नहीं है, सब अच्छा ही होता है, और जो जैसा है वो अनिर्वचनीय है। राम अतर्क बुद्धि मन वाणी मत हमार असुनौ सयाने। पार्वती को शिवजी कहते हैं, हे पार्वती, प्रभु कैसे हैं? अतर्क हैं, तर्क की सीमा में नहीं आ सकते। सोचेंगे ऐसा क्यों किया, मालिक की दुनिया में इतने दुख क्यों हैं, ये तर्क नहीं किया जा सकता। राम अतर्क बुद्धि मन वाणी, मन बुद्धि और वाणी से भी उनके ऊपर तर्क नहीं किया जा सकता। माया गुण को पार, दूसरी जगह कहते हैं कि वो प्रभु कैसे हैं, माया गुण यानी कि माया के तीन गुण, गो यानी इंद्रियां, इनके पार, माया गुण गो पार, प्रकृति पार प्रभु सब और वासी, प्रकृति के पार सबके घट में रहने वाले। कितना वर्णन किया जाए, किया ही नहीं जा सकता। जितना ज़्यादा वर्णन करेंगे उतना ज़्यादा उलझ जाएंगे। इसलिए नेति नेति कह करके अपन भी विश्राम लेते हैं।
मेरा गुरु।